नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Kashi Rasoi पर। और आज मैं एक बहुत ही इजी क्विक स्नैक रेसिपी ले आई हूँ। या आप इसे ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। इसको suji uttapam, सूजी का चीला या सूजी पैनकेक्स भी कहते हैं और ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहती है बनाने के लिए। तो इस रेसिपी में सबसे पहले आपको एक बाउल लेना है जिसमें आपको करीब दो कप सूजी ले लेनी है। सूजी आप नॉर्मल पैकेट वाला ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसको एक बार मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा ग्राइंड करके बारीक कर लें। इसके बाद हम इसमें एक कप दही डालेंगे। दही से इसमें खट्टापन आएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इसके बाद हमें इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है कि हमारा जो दही और सूजी है कुछ इस तरीके से मिक्स हो जाए। और आप देख सकते हैं कि सूजी ने काफ़ी पानी पी लिया है दही का ऑलरेडी। तो इसमें हम और पानी डालेंगे, बट आपको ध्यान रखना है कि ज़्यादा पानी नहीं डालना है, आपका बैटर सेमी थिक होना चाहिए। क्योंकि आप जब एक बार पानी डाल के बैटर बना के एक बार इसको साइड में रख देंगे थोड़ी देर रेस्ट होने के लिए, तो सूजी और फूलती है, सूजी और पानी पीती है। तो इसके लिए आपको पानी की क्वांटिटी का बहुत अच्छे से यहाँ पे ख्याल रखना है। इसके बाद मैंने इसमें नमक डाल दिया है, नमक स्वाद अनुसार, और इसी के साथ हमने इसमें एक चुटकी बेकिंग पाउडर डाल दिया है। आप चाहें तो बेकिंग पाउडर इसमें अवॉइड कर सकते हैं, बट बेकिंग पाउडर से ये फ़ायदा होगा कि काफ़ी फ्लफ़ी और काफ़ी अच्छे हमारे यहाँ पे uttapam या चीले बनेंगे। बस इसको आपको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है एंड then इसमें थोड़ा सा पानी मैंने और डाला है और इसको आपको इंश्योर करना है कि इसमें बिल्कुल भी गांठ या लम्स ना बनी रहे, वरना ये अच्छे नहीं लगेंगे। तो इसको ईज़िली आप अच्छे से मिक्स करें और कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। एंड then इसको कुछ देर के लिए आप साइड में थोड़ी देर रेस्ट होने के लिए रख दें। तो ये हमारा बेसिक बैटर का है। आप चाहें तो अपने चीले जो हैं सिर्फ इसी बैटर से भी बना सकते हैं। इसमें आप वेजीज ना डालें और ऐसे ही बना दें, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल के, ये ऐसे भी अच्छे लगते हैं। बट अगर वेजीज़ के साथ बनानी है तो वेजीज़ में मैंने लिया है यहाँ पे प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर, धनिया, हरी मिर्च। तो जितनी भी वेजिटेबल्स आपके पास अवेलेबल हों वो आप इसमें काट के एकदम बारीक बारीक सब कुछ डाल दें। आप इसमें चाहें तो अलग अलग तरीके की पेपर्स आती हैं मार्केट में, या गोभी डाल सकते हैं, पत्ता गोभी, जो भी आपका चॉइस हो। अगर आप मार्केट में यही uttapam खाने जाएंगे तो बहुत ही एक्सपेंसिव मिलता है, बट आप ये घर पे बनाएंगे तो आप बहुत ही ढेर सारे पीसेस बहुत ही अच्छे से अपने घर में हेल्दी तरीके से बना सकते हैं। बस अब मैंने क्या करा है, इन सभी वेजीज़ को एक बाउल में डाल लिया है। इसकी अब मैं थोड़ी सी यहाँ पे सीजनिंग कर रही हूँ। सीजनिंग में मैंने इसमें नमक डाल दिया है, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है एंड इसको यहाँ पे आप मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपकी जो फिलिंग है या आप कह लें टॉपिंग्स हैं, ये कुछ इस तरीके से एक तरफ इसकी रेडी हो जाएगी।
अब यहाँ पे हमें एक पैन लेना है और पैन पे आपको अपना सबसे पहले जो सूजी का बैटर है आपको कुछ इस तरीके से उस पर फैला देना है। और हाँ, पैन को गर्म करके उस पर ऑयल ज़रूर डाल लें। आपको अपने स्पैचुला की हेल्प से आप इसे हल्का हल्का कुछ इस तरीके से आप फैला लें। इससे काफ़ी प्रोसेस आपका इजी हो जाएगा, वरना और भी बहुत से प्रोसेस होते हैं जो लोग फॉलो करते हैं, बट ये बेस्ट प्रोसेस है जिससे आपके चीले परफेक्टली बन जाएंगे। और इसके बाद आपको इस पर अपनी टॉपिंग्स को कुछ इस तरीके से डाल देना है। अगर आप प्रोफेशनली वैसे बनाना चाहते हैं तो एक स्पैचुला आप अपना बैटर डालिए और टॉपिंग्स के साथ ही फैलाना पड़ता है, बट वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है फॉलो करना, तो इसीलिए ये बेस्ट तरीका मैंने आपके लिए चूज़ किया है कि मैं आपको बताऊं। अब यहाँ पे टॉपिंग्स डालने के बाद अपनी फ्लेम को एकदम मीडियम टू लो पे रखें एंड हल्का हल्का ऑयल ड्रिजल कर दें एंड इसको एक तरफ से अच्छे से पकने दें। करीब एक मिनट एटलीस्ट आप इसे पकने दें और नॉन स्टिक में पकाएं तो बेटर रहेगा। एंड एक चाकू की हेल्प से इसकी साइड साइड से कुछ इस तरीके से आपको इसे लूज़ कर लेना है कि आप चेक कर पाएँ कि ये चिपके बिल्कुल भी नहीं। और जैसे ही ये एक तरफ से पूरा लूज़ हो जाए और ये एकदम तवे को छोड़ दे, आप इसे परफेक्टली पलट दीजिए कुछ इस तरीके से। और आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल प्रिंट आया एक तरफ। और अब पलटने के बाद थोड़ा सा ऑयल आप इसमें डाल दें। आप चाहें तो फॉर्चून यूज़ कर सकते हैं जो मार्केट में ईजिली रिफाइंड ऑयल मिल जाता है, या थोड़ा बहुत आप घी का भी यहाँ पे या मक्खन का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे जो इसका फ्लेवर है वो एनहेंस ही होता है। इसके बाद आप इसको अच्छे से फ्लिप करें, दोनों साइड से कुक करें और बस हमारा यहाँ पे सूजी के पैन केक, सूजी के चीले या जो भी आप कहें सूजी के uttapam, ये परफेक्टली रेडी है। तो बस मैं ऐसे ही बाकी सारे पीसेस बना के निकाल लेती हूँ और ये परफेक्टली सुबह के नाश्ते के लिए झटपट बन जाने वाले सूजी के uttapam रेडी हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करें। Thank you so much.